श्री शिवाय नमस्तु भ्यम दर्शकों पूजनी स्री पंडित प्रदीप जी मिस्रा द्वारा बताया गया एक छोटा सा उपाय है जो आपको फुलेरा दूज के दिन करना है और यह उपाय सिर्फ फुलेरा दूज के दिन होता है आपके समस्त रोगों को दूर करेगा चाहे वह गंबिर से गंबिर विमारी क्यों ना हो उसे दूर कर देगा और आपके जीवन में खुशियां ला देगा यदि आपका व्यवसाय व्यापार ठीक नहीं चल रहा है तो इस दिन आप बिना महरत के भी व्यवसाय प्रारंब कर सकते हैं व्यापार प्रारंब कर सकते हैं कि प्रवार्ब करना चाहते हैं उसका बिना महरत के ही इस दिन शुभारंब कर सकते हैं आप बता दें कि इस दिन छोटा साहिक उपाय करना है अपने रोगों की मुक्ति के लिए और लक्षमी की प्राप्ति के लिए आपको किसी भी समय फुलेरा दोज के दिन भगवान शिवलिं पर एक धतूरा समर्पित करना है एक धतूरा अपने हाथों में लेकर अपनी मनोकामना बोलनी है आपकी कोई बीमारी है या किसी और की बीमारी के लिए यह उपाय कर रहे हैं तो आप धतूरा हाथ में लेकर के मनोकामना करें और भगवान शिवलिंग पर समर्पित कर दें बस इतना सा उपाय करना है, आप लक्षमी की प्राप्ती के लिए भी यह उपाय कर सकते हैं, आपके समस्याओं का समधान इस एक उपाय से मिल जाएगा, महाशिवरात्री हो, प्रदोश हो, एकदशी हो, या कई साभी दिन हो, हर एक दिन के उपाय हमने अपने चैनल पर डाल रखे हैं, पूजनी गुरू पंडित प्रदीब जी मिस्रा दोरा बताय हुए, उन उपायों को अवश्य कर लीजिएगा, हमारे चैनल पर नहे हैं तो चै शिवाए नमस्तु भ्यम जाए माता दी